GMP good manufacturing practice. अगर आप एक pharmacy स्टूडेंट हैं तो आपने GMP के बारे में जरूर सुना होगा और ये वीडियो आप लास्ट तक देखेंगे तो आप बहुत ही सिंपलेस्ट वे में आपको मैं यहाँ बताऊंगा कि एक्चुअल में GMP क्या है, कैसे पूरे वर्ल्ड में GMP के गाइडलाइंस रेगुलेट होते हैं, कैसे एक दूसरे से कनेक्टेड हैं। एग्जैक्टली हम बेसिक्स में जाएंगे, हम पूरे ओवरव्यू को बताएंगे कि एग्जैक्टली GMP है क्या। ठीक, सो स्टार्ट करते हैं good manufacturing practice. जैसे आपको नाम से पता चलेगा कि मैन्युफैक्चरिंग करने के लिए जो अच्छी प्रैक्टिसेस होती हैं वो इस, इस गाइडलाइन में बताया गया है। ठीक, सबसे पहले ये स्टार्ट किया गया एफडीए के थ्रू, क्योंकि वहाँ पर जब उनको पता चला कि वहाँ पर बहुत सारे मैन्युफैक्चरिंग में उल्टे सीधे काम हो रहे हैं तो वहाँ पर पॉलिसीज लाई गई। हर जगह पर ऐसा होता है, जब पता चलता है कि कुछ गलत हो रहा है तो भी उसके रूल्स लाए जाते हैं। उसके बाद धीरे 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 अलग अलग अथॉरिटीज़ ने, रेगुलेटरी अथॉरिटीज़ ने जगह जगह पर इसको अडॉप्ट करना चालू किया। दुनिया में जितनी भी रेगुलेटरी अथॉरिटीज़ हैं, जैसे इंडिया का सीडीएससीओ है, यूएस का यूएसएफडीए है, यूके का एमएचआरए है, ऑस्ट्रेलिया का टीजीए है, साउथ अफ्रीका का एमसीसी है, ब्राज़ील का एनवीजा है, कुछ इंटरनेशनल हैं जो सारे कंट्रीज़ के लिए कॉमन होते हैं, जैसे आईएसओ है, डब्ल्यूएचओ है, आईसीएच, आईसीएच है। ये सारे जितने भी अथॉरिटीज़ हैं वो सबने अपने अपने अथॉरिटीज़ में GMP को अपने हिसाब से डिफाइन किया हुआ है। बट सबका जो कोर एसेंस है, जितने भी हैं गाइडलाइंस, सबके जो कोर एसेंस है GMP के, वो लगभग लगभग सब सिमिलर है। जितने भी रेगुलेटरी अथॉरिटीज़ ने GMP को डिफाइन किया है, सबका कोर एसेंस, सबका मेन जो मिशन है, जो मेन उनका टारगेट है, वो सेम है, बट सबने थोड़ा थोड़ा अपने अपने तरीके से उसको अलग अलग वे में डिफाइन किया हुआ है। ठीक, अगर सीडीएससीओ इंडियन जो GMP है शेड्यूल एम में मेंशन किया हुआ है, उसको अगर आप कंपेरेटिव स्टडी करेंगे डब्ल्यूएचओ के GMP से, तो आपको पता चलेगा कि बहुत सारी चीज़ें सब सिमिलर ही है, थोड़ा सा कुछ चीज़ों को इन्होंने अलग तरीके से डिफाइन किया, कोई चीज़ों को इन्होंने अलग तरीके से डिफाइन किया। आप एफडीए के ट्वेंटी वन सीएफआर के पार्ट टू टेन और टू इलेवन को देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि हाँ ये सारी चीज़ें तो हम यहाँ भी मेंशन किया, बट उन्होंने थोड़ा सा उसको और एडवांस वे में और ज़्यादा कंप्लायंस मोड में उसको उन्होंने मेंशन किया हुआ है। तो GMP हर एक रेगुलेटरी अथॉरिटीज़ क्यों इसको, क्योंकि एक GMP बने, ठीक है, पूरे दुनिया में एक GMP हो, बट अलग अलग कंट्रीज अलग अलग रेगुलेटरी अथॉरिटीज़ ने इतनी सारी GMP क्यों बना रखी हैं? वो इसलिए क्योंकि हर एक कंट्री अपने लिए जो उसके रूल्स रेगुलेशन है वो अपने लिए उसको खुद ही बनाना पड़ेगा। हर कंट्री अपने जिम्मेदार फर्स्ट होती है, उसके बाद वो किसी दूसरे कंट्री को बोल सकती है। अगर वैसे इंडिया किसी दूसरी कंट्रीज में अपने मेडिसिन बनवाती है तो, और उस मेडिसिन को लाके इंडिया में हम एक्सपोर्ट करते हैं, तो वो जो इंडिया का इंडियन GMP है वो उस कंट्री को फॉलो करना पड़ेगा। वैसे ही जब हम यूएस, यूएस के लिए यहाँ पर मेडिसिन मैन्युफैक्चर करते हैं तो हमें यूएसएफडीए फॉलो करना पड़ता है। जिस कंट्री के लिए हम मैन्युफैक्चरिंग करते हैं हमें उस कंट्री के GMP को फॉलो करना पड़ता है, क्योंकि वहाँ के लोग हमारे मेडिसिन को खाने वाले हैं। ठीक, पूरे दुनिया में जितने भी GMP के गाइडलाइंस बने अलग अलग रेगुलेटरी अथॉरिटीज़ ने, उनको जो अगर हम एक समराइज करें 5 पी में, first person, second product, third process, fourth procedure and fifth premises.
इन 5 पी में आप किसी भी तरह के जितने भी GMP अलग-अलग हैं उनको इन 5 पी में आप समराइज कर सकते हैं। उसको अलग-अलग रेगुलेटरी अथॉरिटीज ने अपने अपने लेवल पे एलिबरेट किया है, बट जो उसका कोर एसेंस है वो इन 5 पी में आपको मिल जाएगा। फर्स्ट पर्सनल, जितने भी पर्सनल काम करते हुए आ, किसी भी मैन्युफैक्चरिंग साइट पे, वहाँ पर उनका ट्रेनिंग रिकॉर्ड, क्वालिफिकेशन, उनकी हेल्थ, पर्सनल हाइजीन, ये सारी चीज़ें ठीक होनी चाहिए। ठीक। सेकंड पे अगर हम आते हैं प्रोडक्ट पे, प्रोडक्ट इन द सेंस जो भी raw material, packaging material, intermediate material, finished product, जो कुछ भी बनता है वो as per law, as per specifications और एज पर गाइडलाइंस ही बनने चाहिए। ठीक। थर्ड, जो प्रोसेस होते हैं जैसे ग्रेनुलेशन हो रहा है, कंप्रेशन हो रहा है, कोटिंग हो रहा है, कैप्सूल फिलिंग हो रहा है, ऑइंटमेंट हो रहा है, फिर या फिर पैकिंग हो रहा है, या इंजेक्शन में फिलिंग हो रहा है, जितने भी प्रोसेस अलग अलग होते हैं उन प्रोसेस को आ, किस तरह के वो प्रोसेस हो रहे हैं वो उसमें डिफाइन किया हुआ कि अगर ये आप प्रोसेस करते हैं तो आपको इन इन चीज़ों का ध्यान देना पड़ेगा। ठीक है। फोर्थ, प्रोसीजर, क्योंकि इन सारे प्रोसेस को करने के लिए या फिर बाकी भी जितने सारे वहाँ पर फंक्शंस हैं उनको कैसे करना है, बिकॉज वो पूरा सिस्टम है, पूरा ऑर्गेनाइजेशन है, तो उसके लिए प्रोसीजर्स बनाने पड़ते हैं। दैट मीन्स कि एसओपीज बनाने पड़ते हैं कि कोई भी एक काम करना है, दूसरा काम करना है, या बहुत सारे बंच ऑफ द वर्क है, तो उनको हम कैसे करेंगे, कैसे रेगुलराइज करेंगे, तो उसके लिए प्रोसीजर्स बनाओ, स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर्स होने चाहिए हर चीज़ के as per guideline. And fifth, जो आपकी प्रीमाइसेस है, मीन्स आपकी जो बिल्डिंग है, जो फैसिलिटी है, जो यूटिलिटीज़ हैं, जो इक्विपमेंट है उसमें वो वैलिडेटेड होने चाहिए, जो प्रीमाइसेस है वो क्वालिफाइड होना चाहिए एज पर GMP, उसमें मेंशन होता है, अलग अलग ग्रेड मेंशन होता है। तो इन 5 पी में आप किसी भी GMP को लाके समराइज कर सकते हैं। और GMP हर एक रेगुलेटरी अथॉरिटीज अपनी अपनी GMP को मेंशन किया हुआ अपने हिसाब से, बट सारी GMPs जो मेन मिशन है, जो मेन वैल्यू है, वो एक ही है। Thank you very much.